हेलो स्टूडेंट, मेरा नाम तानीलाल ठाकुर है और हम पढ़ रहे हैं c programming language. आज हम पढ़ेंगे c programming language में टोकन्स, identifiers, कीवर्ड्स, वेरिएबल्स और constants. छात्रों, c programming language भी हमारी नेचुरल लैंग्वेज जैसे हिंदी होती है, इंग्लिश होती है, वैसे ही होती है। जैसे हम हिंदी या इंग्लिश लैंग्वेज सीखते हैं, वैसे ही हम c programming language भी सीखेंगे। हिंदी या इंग्लिश जैसी बोलचाल की भाषा दो व्यक्तियों के बीच बातचीत करने के लिए उपयोग की जाती है। उसी तरह c programming language कंप्यूटर और इंसान के बीच कम्युनिकेशन करने के लिए उपयोग की जाती है। बच्चों, जब हम कोई भाषा सीखते हैं तो क्या करते हैं, जरा सोचिए। मेरे ख्याल से जब हम कोई लैंग्वेज सीखते हैं तो सबसे पहले हम उस लैंग्वेज की सबसे छोटी इकाई यानी उसके अक्षरों को सीखते हैं और उसके बाद उन अक्षरों के द्वारा हम शब्द बनाना सीखते हैं और शब्दों से हम स्टेटमेंट बनाना सीखते हैं। छात्रों, c programming language हमारी इंग्लिश लैंग्वेज में लिखी गई है, इसलिए हमें इंग्लिश का ज्ञान होना भी आवश्यक है। जैसे इंग्लिश लैंग्वेज सीखने के लिए हमें अक्षरों का ज्ञान जैसे ए बी सी डी से लेकर जेड तक हम अक्षर सीखते हैं, उसके बाद उनसे हम शब्द बनाते हैं, शब्द बनाने के बाद हम सेंटेंस बनाते हैं। तो उसी तरह c language के अंदर में भी हम ए से लेकर जेड तक सारे लेटर्स हम यूज़ करेंगे। अपर केस यानी कैपिटल लेटर्स और लोअर केस यानी स्मॉल लेटर्स दोनों के बीच में डिफरेंस होता है, क्योंकि कंप्यूटर के अंदर या कंप्यूटर के कीबोर्ड के ऊपर में जो लेटर्स बने हुए हैं उनका आस्की कोड सभी का डिफरेंट है, इसलिए दोनों के बीच में डिफरेंस होता है। हम नंबर्स भी c programming के अंदर में यूज़ करते हैं, तो नंबर्स जीरो से लेकर नाइन तक नंबर्स हम इस c programming language में यूज़ करेंगे। और साथ में जो कीबोर्ड के ऊपर में डिफरेंट टाइप्स के सिंबल्स होते हैं उन सिंबल्स को भी हम प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के अंदर में यूज़ करेंगे। जो प्रोग्राम के अंदर में स्मॉलेस्ट एलिमेंट यानी जो शब्द हम बनाएंगे उन्हीं को हम identifiers, कीवर्ड्स, वेरिएबल्स और constants कहते हैं। तो छात्रों, आज के इस वीडियो लेक्चर में हम इन्हीं एलिमेंट्स को पढ़ेंगे। छात्रों, यह पूरी लेक्चर सीरीज राजीव गांधी प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय भोपाल द्वारा डिजाइन किए गए आउटकम बेस्ड करिकुलम के अनुसार बनाई जा रही है। इसलिए हम इस लेक्चर से कोर्स आउटकम फर्स्ट प्राप्त करने वाले हैं, जिसमें हम प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में जितनी भी बेसिक टर्मिनोलॉजी होती है उसे डिस्क्राइब कर सकते हैं। तो छात्रों, यह हमारा फर्स्ट कोर्स आउटकम है जिसको हम इस वीडियो लेक्चर के बाद प्राप्त कर पाएंगे, यानी describe the basic terminology used in C programming. तो शुरू करते हैं आज का वीडियो लेक्चर।
छात्रों, आज के इस वीडियो लेक्चर में आप c programming language में टोकन्स को जान पाएंगे, c programming language में identifiers को जान जाएंगे, c programming language में कीवर्ड्स को जान पाएंगे, c programming language में आप वेरिएबल्स को जान पाएंगे और c programming language में constant को भी आप जान पाएंगे। छात्रों, सबसे पहले हम c प्रोग्राम के अंदर token क्या होते हैं उसको पहले समझते हैं। तो what is token in C, यानी C में token क्या होते हैं। Token is the smallest element of a program, यानी किसी c प्रोग्राम के अंदर जो सबसे छोटा एलिमेंट होता है उसे हम token कहते हैं, जो कंपाइलर के लिए मीनिंगफुल होता है। मीनिंगफुल से मतलब कि जो token हम कंप्यूटर को देते हैं तो वो कंपाइलर के माध्यम से कंप्यूटर को आसानी से समझा पाता है, तो इसलिए token जो है कंप्यूटर के लिए मीनिंगफुल होता है। अब हम यहाँ पर देखते हैं टोकन्स के टाइप्स। token जनरली पांच टाइप्स के होते हैं। तो सबसे पहला होता है identifiers, दूसरा होता है कीवर्ड्स, तीसरा होता है constants, चौथा होता है स्ट्रिंग्स और पांचवा होता है operators. तो छात्रों, इस तरह जो छोटे-छोटे एलिमेंट्स हमारे प्रोग्राम के अंदर होते हैं उसे हम टोकन्स कहते हैं। हम नेक्स्ट स्लाइड पे समझते हैं इन टोकन्स के टाइप्स को। तो टोकन्स जनरली हमारे पांच टाइप्स के मैंने अभी बताया। तो सबसे पहला हमारा identifiers. तो बच्चों, identifiers हमारे प्रोग्राम में कैसे होते हैं? तो जैसे हम कोई प्रोग्राम के अंदर में वेरिएबल्स लेते हैं, जैसे मैंने लास्ट वीडियो में बताया था, एक c प्रोग्राम मैंने दो संख्याओं को जोड़ने के लिए जो पिछला वीडियो लेक्चर मैंने दिया था उसके अंदर में हमने वेरिएबल्स लिए थे सम, नम, नम टू। तो ये जो हमने लिखा सम, तो ये वेरिएबल का नाम है, तो इसी को हम identifiers कहेंगे। तो यह एक छोटा एलिमेंट है एक प्रोग्राम के अंदर, इसलिए हम इसको भी token कहेंगे। फिर दूसरा होता है हमारा कीवर्ड्स। तो कीवर्ड्स क्या होते हैं? जो प्री डिफाइंड वर्ड्स होते हैं, यानी c कंपाइलर के अंदर जो पहले से ही वर्ड्स डिफाइन किए हुए हैं उनको हम कीवर्ड्स कहते हैं, जैसे वाइल, प्रिंटफ। तो बच्चों, मैंने जो पिछला वीडियो लेक्चर्स दिया था उसके अंदर में जो प्रोग्राम मैंने बनाया था उसके अंदर प्रिंटफ फंक्शन का उपयोग किया गया था, वह एक कीवर्ड्स है। तो यह भी एक छोटा एलिमेंट है प्रोग्राम के अंदर, इसलिए हम इसको भी token कहते हैं। फिर तीसरा जो token होता है हमारा constants. तो constants क्या होते हैं? तो यहाँ पर मैंने बताया है constants जैसे 45, 12, ऐसे जो वैल्यूज होती है जिसकी वैल्यू में कोई चेंजेस नहीं कर सकते हैं तो उसको हम constant कहते हैं। तो यह भी एक छोटा एलिमेंट है हमारे प्रोग्राम के अंदर, इसलिए इसको भी हम टोकन्स कहते हैं। फिर अगला token हमारा है Operators. तो छात्रों, मैंने पिछले जो प्रोग्राम में Operators का भी उपयोग किया था, जैसे दो संख्याओं को जोड़ने के लिए प्लस ऑपरेटर का मैंने उपयोग किया था। तो प्लस, माइनस, मल्टीप्लिकेशन, यहाँ पर जो स्टार दिखाया गया है इसको हम मल्टीप्लिकेशन कहते हैं। फिर डिवाइड, इक्वल टू, ये जो मैथमेटिकल्स जो सिंबल्स है इन्हीं को हम Operators कहते हैं। तो छात्रों, Operators और भी डिफरेंट टाइप्स के Operators होते हैं। हम इन सारे tokens को डिटेल में नेक्स्ट लेक्चर्स में या नेक्स्ट स्लाइड में मैं इनको डिटेल में समझाऊंगा। तो Operators भी हमारा एक प्रोग्राम के अंदर छोटा एलिमेंट होता है, इसलिए हम इसे tokens कहते हैं। नेक्स्ट है हमारा स्ट्रिंग। हमने लास्ट वीडियो में स्ट्रिंग भी देखा था। जैसे डबल कोटेशन के अंदर जो मैसेज हम लिखते हैं वो स्क्रीन के ऊपर में डिस्प्ले हो जाता है। तो जो डबल डबल कोटेशन के अंदर जो मैसेज हम प्रोग्राम के अंदर लिखते हैं उसी को हम स्ट्रिंग्स कहते हैं। तो यह स्ट्रिंग भी हमने पिछले वीडियो में प्रोग्राम के अंदर में यूज किया था। तो छात्रों, tokens हमारे पांच तरह के होते हैं जो मैंने यहाँ पर बताया, और टोक, उन tokens के एग्जाम्पल भी मैंने यहाँ पर बताया है। अब हम समझते हैं identifiers. तो छात्रों, identifiers क्या है? यह एक tokens है जो हमारे c प्रोग्राम के अंदर में एक छोटा एलिमेंट्स होता है। तो what is identifier in C programming language? तो C identifiers represents the name of variables, functions, arrays, structure, unions and labels. मतलब जो हमारा c प्रोग्राम हम जब लिखते हैं तो उसके अंदर जो हम वेरिएबल का उपयोग करते हैं, फंक्शंस बनाते हैं, अरेज लिखते हैं और स्ट्रक्चर डिजाइन करते हैं, यूनियंस बनाते हैं और उसके अंदर जो लेबल्स देते हैं उनके जो नाम होते हैं उन नाम्स को रिप्रेजेंट करने के लिए जो नाम लिखा जाता है उसी को हम Identifier कहते हैं। An identifier can be composed of letters such as upper case, lower case letters, underscores, digits. मतलब जो हम identifiers का जो नाम लिखते हैं या नाम बनाते हैं उसमें हम लेटर्स का उपयोग करते हैं, जो अपर केस यानी कैपिटल लेटर्स और लोअर केस यानी स्मॉल लेटर्स, इन लेटर्स को मिलाकर और साथ में अंडरस्कोर भी हम यूज़ करते हैं और कुछ डिजिट भी हम यूज़ कर सकते हैं। तो इन सबको यूज़ करके हम सी के identifiers बनाते हैं। But the starting letter should be either an alphabet और अंडरस्कोर। तो जब भी हम Identifier बनाएंगे तो हमें ये ध्यान रखना है कि पहला अक्षर इंग्लिश के ए से लेकर जेड तक का लेटर होना चाहिए या अंडरस्कोर होना चाहिए, यानी कि नंबर से उसको हम स्टार्ट नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ पर identifiers को किस तरह हम बनाएंगे तो उसके जनरल रूल्स भी मैंने आगे बताया है। तो यहाँ पर हम देखते हैं रूल्स फॉर कंस्ट्रक्ट identifiers. तो सबसे पहला रूल हमारा है first character should be करेक्टर और अंडरस्कोर। तो जो identifiers हम लिख रहे हैं उसका पहला अक्षर हमारा करेक्टर या लेटर्स मतलब अक्षर होना चाहिए और या अंडरस्कोर, जो अंडरस्कोर होता है वो होना चाहिए। अंडरस्कोर यानी जो हाइफन होता है या जो माइनस सिंबल होता है उसके नीचे में दिखाई देता है, जैसे यहाँ पर मैंने ब्रैकेट में दिखाया है। तो छात्रों, Identifier बनाने के लिए सबसे पहले, सबसे पहला रूल होता है हमारा, जो पहला अक्षर होगा वो अक्षर ही होगा और अंडरस्कोर होगा, किसी नंबर से हम identifiers नहीं बना सकते हैं। फिर दूसरा नियम हमारा है identifier should not start with numbers, मतलब हमारा जो Identifier है वो नंबर से शुरू नहीं होना चाहिए। तीसरा रूल हमारा है upper case and lower case letters are distinct and case sensitive, मतलब जो अंग्रेजी के कैपिटल लेटर्स यानी कि जो बड़े अक्षर होते हैं वो और लोअर केस लेटर यानी स्मॉल लेटर छोटे अक्षर होते हैं उनके बीच में डिफरेंस होता है, क्योंकि उनके आस्की कोड अलग-अलग बने हुए हैं। इसलिए आप जब भी Identifier बनाएं तो यदि आपने पहला अक्षर या पूरा जो identifiers है कैपिटल में लिखा है तो दूसरी जगह जब उसका यूज होगा तो कैपिटल में ही लिखना होगा, वरना वो गलत हो जाएगा। चौथा रूल हमारा है commas and blank spaces not allowed in identifiers, मतलब जो identifiers हम बना रहे हैं उसमें कामा नहीं होना चाहिए और बीच में कोई गैप नहीं होना चाहिए। मतलब जैसे दो शब्दों के बीच में गैप होती है तो ऐसा हमको Identifier नहीं बनाना है। फिर अगला रूल हमारा keywords are not used as identifiers, मतलब जो सी कंपाइलर के अंदर में पहले से डिफाइन किए हुए वर्ड्स को हम Identifier जैसे उपयोग नहीं कर सकते हैं। नेक्स्ट रूल हमारा है identifier should be meaningful, short and easy to read, मतलब जो हम identifiers बना रहे हैं वो मीनिंगफुल होना चाहिए, उसका एक मतलब निकलना चाहिए। जैसे सम एक वेरिएबल हमने लिया एस यू एम सम, तो सम से हमको उसका मीनिंग समझ में आ जा रहा है कि दो संख्याओं को जोड़ना है। जैसे एड, एड से भी हमको ये समझ में आता है कि किसी संख्या को जोड़ना है। नम वन तो कोई एक नंबर होगा, ऐसा हम उसका जो Identifier बना रहे हैं उसका मीनिंग हमको समझ में आ जा रहा है। और शॉर्ट, शॉर्ट मतलब छोटा बनाना है, बहुत लंबा या बड़ा हमको identifiers नहीं बनाना है। और इजी टू रीड मतलब आसानी से पढ़ने में आ जाए, ऐसा Identifier हम बनाएंगे। तो छात्रों, Identifier बनाने के लिए इतने रूल्स हमारे पास होते हैं। इन रूल्स के अनुसार ही आप Identifier बनाएंगे, वरना आपका जो identifiers है वो गलत हो जाएगा और जब आप प्रोग्राम को रन करेंगे तो वहां पर आपको एरर शो होगी।
अब हम वैलिड identifiers देखते हैं कि जो सही Identifier है वो कैसे होता है। तो सबसे पहले हम देखते हैं सम, यहाँ पर सम लिखा है, ये वैलिड identifiers मतलब ये सही तरीके से हमने Identifier बनाया। इसी तरह देखिए टोटल, ये टोटल से भी जैसे हम कोई संख्या को जोड़ रहे हैं और आखिरी में जो टोटल आएगा उसको डिस्प्ले करवाने के लिए जो हम Identifier लिखेंगे तो इस तरह हम लिख सकते हैं। इसी तरह सम, यहाँ पर देखिए अंडर स्कोर का हमने यूज़ किया है तो अंडर स्कोर से भी हम Identifier को स्टार्ट कर सकते हैं। Identifier का जो नाम लिखते हैं वो अंडर स्कोर से भी हम लिख सकते हैं। इसी तरह सम के बाद हम अंडर स्कोर यूज कर सकते हैं, तो ये भी एक हमारा वैलिड identifiers है। इसी तरह सम अंडर स्कोर वन, तो ये भी हमारा एक identifiers है। दो शब्दों का अगर हम एक Identifier बनाना चाहते हैं तो अंडर स्कोर लगाकर दोनों शब्दों को जोड़ सकते हैं, तो इसलिए हम अंडर स्कोर का इस्तेमाल यहाँ पर करते हैं। तो ये वैलिड identifiers होते हैं, इस तरह वैलिड identifiers होते हैं। अब हम देखते हैं इनवैलिड identifiers, मतलब जो गलत identifiers होते हैं वो कैसे होते हैं। जैसे टू सम, तो यहाँ पर हमने नंबर से स्टार्ट कर दिया, तो हमारा जो रूल्स है उसमें यह लिखा गया है कि कोई भी Identifiers हमारा नंबर्स या डिजिट से स्टार्ट नहीं होगा। इसी तरह यहाँ पर देखिए इंट, I N T, यह कीवर्ड है, ये डाटा टाइप को डिफाइन करने के लिए कीवर्ड होता है। तो कीवर्ड यानी जो सी कंपाइलर में पहले से डिफाइन किए हुए वर्ड्स हैं उसे हम कीवर्ड कहते हैं। तो हम कीवर्ड का भी उपयोग identifiers के लिए नहीं कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर C H A R character, तो ये भी एक हमारा कीवर्ड है, इसलिए ये भी इनवैलिड identifiers होगा। यहाँ पर देखिए एन प्लस वन, यह Identifier नहीं है, ये कोई फंक्शन हम फार्मूला बना सकते हैं, लेकिन यहाँ पर हम identifiers की बात कर रहे हैं। Identifiers मतलब किसी का नाम लिखना है, जैसे आप स्वयं का अपना नाम लिखते हैं तो जो नाम आपका होता है वो identifiers होता है, मतलब आइडेंटिफिकेशन, पहचान करने के लिए कोई नाम लिख रहे हैं तो उसी को हम identifiers कहते हैं। तो यहाँ पर एन प्लस वन हमने कर दिया तो ये भी गलत identifiers कहलाते हैं। तो छात्रों इस तरह हमारे identifiers हम बनाते हैं और उनको बनाने के लिए कुछ रूल्स होते हैं, उन रूल्स को आप थोड़ा डिटेल से समझें। अब हम समझते हैं कीवर्ड्स। हमारे c program के अंदर कीवर्ड्स क्या होते हैं। तो कीवर्ड्स हमारे जो पहले से वर्ड डिफाइन होते हैं सी कंपाइलर में, उसको हम कीवर्ड्स कहते हैं। तो एक keyword is a reserved word, मतलब जो वर्ड्स कंपाइलर पहले से रिजर्व करके रखा हुआ है वो वर्ड्स हमारे कीवर्ड्स कहलाते हैं। You can not use it as a variable name, constant names etcetera. मतलब आप जो वेरिएबल का नाम लिखते हैं, जैसे मैंने अभी समझाया कि वेरिएबल का नाम जो लिखते हैं उसी को हम identifiers कहते हैं। मतलब आइडेंटिफिकेशन के लिए जो नेम हम यूज करते हैं उसको हम identifiers कहते हैं। तो वेरिएबल का नाम कीवर्ड से नहीं लिख सकते, या कीवर्ड जो पहले से बने हुए उन वर्ड्स को वेरिएबल के नाम के लिए या constant के नाम के लिए हम यूज नहीं कर सकते हैं। They are only 32 reserved words in the C language. छात्रों, यहाँ पर टोटल 32 रिजर्व वर्ड्स पहले से लिखे हुए हैं, उन्हीं को हम कीवर्ड्स कहेंगे। तो यहाँ पर मैंने उनकी लिस्ट बताई है। तो सबसे पहला auto, break, cases, character, constant, continue, default, do, double, else, enum, extern, float, for, go to, if, int, long, register, return, short, signed, size of, static, struct, switch, type define, union, void, volatile, break और वाइल। तो बच्चों, ये टोटल 32 वर्ड्स हैं जो पहले से हमारे सी कंपाइलर के अंदर में डिफाइन किए हुए हैं या रिजर्व्ड वर्ड है जो पहले से रखे हुए हैं। तो इन वर्ड्स को हम वेरिएबल के नाम के लिए यूज नहीं कर सकते, इन, इन नाम से हम वेरिएबल नहीं बना सकते और constant का नाम भी हम नहीं लिख सकते हैं। तो इतने हमारे, अ, कीवर्ड्स होते हैं, इनको हम कीवर्ड्स कहते हैं। नेक्स्ट हम समझते हैं वेरिएबल्स इन सी, मतलब हमारे c program में जो वेरिएबल्स हम लिखते हैं वो क्या होते हैं। तो a variable is a name of the memory location. बच्चों, जो डेटा हम कंप्यूटर को देते हैं, प्रोग्राम जब बनाते हैं, जैसे हमने, जैसे हमने पिछले वीडियो लेक्चर में देखा था कि दो संख्याओं को जोड़ने के लिए c program वहां पर हमने लिखा था, तो उस प्रोग्राम में दो संख्या हम कंप्यूटर को देते थे और कंप्यूटर उस प्रोग्राम के माध्यम से दो संख्याओं को जोड़कर आउटपुट हमको डिस्प्ले करवाता है। तो जब हम वैल्यू इंटर करते हैं तो वो किसी मेमोरी पर जाकर स्टोर होता है, तो उस मेमोरी के लोकेशन को हम वेरिएबल का नाम देते हैं। मतलब किसी वेरिएबल के अंदर में हमारे जो डेटा देते हैं उसको स्टोर करवाते हैं। तो जो वेरिएबल होता है वो मेमोरी लोकेशन होता है, उस मेमोरी लोकेशन को ही हम वेरिएबल्स कहते हैं। It is used to store data, मतलब वेरिएबल क्या काम कर रहा है, डेटा को स्टोर करने का काम करता है। Its value can be changed. जैसे हम एक छोटा सा एग्जाम्पल लेते हैं, हम जैसे पानी को स्टोर करते हैं, तो यह एक, अ, एग्जाम्पल है, जो गिलास है वो एक हमारा वेरिएबल कहलाएगा। उसके अंदर हम पानी को दूसरी बार भी बदल सकते हैं, मतलब जैसे पानी हमने फेंक दिया या पानी पी गए तो गिलास खाली हो गया, फिर दूसरा पानी हम उसमें डाल सकते हैं। इसी तरह वेरिएबल के अंदर में वैल्यू जो हम स्टोर करवा रहे हैं वो चेंज हो सकती है। And it can be reused many times, यानी कई बार हम इस वेरिएबल को यूज कर सकते हैं। It is a way to represent memory location, मतलब यह एक मेमोरी लोकेशन को रिप्रेजेंट करने का एक तरीका है थ्रू सिंबल्स। मतलब जो अक्षर हम यूज कर रहे हैं या डिजिट नंबर्स यूज कर रहे हैं या जितने भी सिंबल्स हम यूज कर रहे हैं उसके द्वारा हम मेमोरी लोकेशन को रिप्रेजेंट कर सकते हैं। So that it can be easily identified, मतलब आसानी से हम पहचान सकते हैं कि कौन सा डेटा किस वेरिएबल के अंदर में हमने स्टोर किया। तो बच्चों, वेरिएबल्स क्या होते हैं, यानी मेमोरी के लोकेशन को रिप्रेजेंट करने के लिए जो identifiers हम यूज करते हैं उसको हम वेरिएबल्स कहते हैं। छात्रों, हम वेरिएबल्स को कैसे डिक्लेयर करते हैं उसका सिंटेक्स पहले हम समझते हैं। जैसे कि मैंने पिछले वीडियो में भी बताया था, वेरिएबल्स को डिक्लेयर करके भी बताया था। तो बच्चों, वेरिएबल डिक्लेरेशन के लिए जो सिंटेक्स होता है वो इस तरह होता है। टाइप, यानी यहाँ पर डेटा टाइप कौन कौन किस तरह का डेटा टाइप हम लेंगे तो उसका कीवर्ड लिखेंगे। उसके बाद वेरिएबल नेम, मतलब कौन सा हम वेरिएबल डिफाइन कर रहे हैं या डिक्लेयर कर रहे हैं उसका नाम यानी identifiers यहाँ पर लिखेंगे। हम यहाँ पर एग्जांपल देखते हैं किस तरह हमारा वेरिएबल्स डिक्लेयर होता है। जैसे इंटीजर, तो इंटीजर क्या है हमारा टाइप, वेरिएबल नेम क्या है ए और comma b is equal to five. यहाँ पर हमने एक ही लाइन के अंदर में दो वेरिएबल का डिक्लेरेशन किया। दो वेरिएबल डिक्लेयर करने के लिए हमको कामा का इस्तेमाल करना पड़ता है। तो ए कामा बी, अब बी की वैल्यू हमने यहाँ पर ही असाइन कर दिया, असाइन फाइव, जो इक्वल टू साइन यहाँ पर दिया है इसको असाइन सिंबल कहते हैं। तो बी असाइन फाइव, तो बी की वैल्यू, बी को हमने फाइव वैल्यू असाइन कर दिया और फाइव यहाँ पर constant है। जैसे हमने यहाँ पर token में constant देखा था, तो constant वैल्यू जो कि फिक्स होती है, चेंज नहीं होती है। दूसरा एग्जाम्पल है करेक्टर नेम, तो सी एच आर यानी कि इसको करेक्टर बोलते हैं। तो यह एक टाइप होता है, डेटा टाइप होता है। तो टाइप का नाम क्या है यहाँ पर करेक्टर, और वेरिएबल नेम क्या है नेम। नेम मतलब जैसे किसी स्टूडेंट का नाम हमको इंटर करवाना है या किसी एम्प्लॉय का नाम इंटर करवाना है, तो जो भी नाम हम व्यक्ति का नाम इंटर करवाना चाहते हैं तो हम उसको करेक्टर, उसके जो डेटा टाइप है वो करेक्टर टाइप का है, ए बी सी डी में नाम होता है। और इंटीजर ए, ए में क्या होगा वो नंबर के लिए है। तो इस तरह से डेटा टाइप भी अलग-अलग होते हैं। तो डेटा टाइप का भी हम नेक्स्ट लेक्चर में समझेंगे। तो यहाँ पर केवल एग्जाम्पल मैंने बताया है। Here A comma B and name are variables. यहाँ पर जो ए बी और नेम जो लिखा हुआ है यह हमारे वेरिएबल्स कहलाते हैं। तो छात्रों, हमारे प्रोग्राम के अंदर में हम वेरिएबल को इस तरह डिक्लेयर कर सकते हैं।
अब हम देखते हैं वेरिएबल को बनाने के नियम। सबसे पहला नियम हमारा है variables can have alphabet, digits and underscores. जो वेरिएबल्स होता है उसके अंदर हम अल्फ़ाबेट रख सकते हैं, डिजिट रख सकते हैं और अंडरस्कोर भी हम रख सकते हैं। दूसरा नियम हमारा variable should start with alphabet and underscore only. जो वेरिएबल का नाम हम देंगे वो अल्फ़ाबेट से शुरू हो सकता है या अंडरस्कोर से शुरू हो सकता है। अगला रूल्स हमारा है blank space is not allowed in variable names. जो भी वेरिएबल का नाम हम लिख रहे हैं उसके अंदर में ब्लैंक स्पेस यानी कि दो उसमें गैप नहीं होना चाहिए। Reserved words are keywords are not used as a variables. मतलब जो अगला रूल्स हमारा उसमें हम रिजर्व्ड वर्ड या कीवर्ड्स का उपयोग वेरिएबल के लिए हम उपयोग नहीं कर सकते हैं। अब हम वैलिड वेरिएबल्स कौन-कौन से होते हैं वो समझते हैं। इंटीजर ए, फिर करेक्टर अंडरस्कोर नेम, यहाँ पर अंडरस्कोर का हमने यूज किया। इंटीजर ए फाइव, हमने जो डिजिट लिया है वो अल्फ़ाबेट के बाद लिया है, इसलिए ये हमारा वैलिड वेरिएबल्स होगा। अब इनवैलिड वेरिएबल्स के बारे में देखते हैं। इंटीजर टू, तो टू क्या है ये हमको समझ में नहीं आएगा या कंपाइलर को समझ में नहीं आएगा, क्योंकि वेरिएबल बनाने के लिए हम किसी अल्फ़ाबेट से शुरू कर सकते हैं या अंडरस्कोर से शुरू कर सकते हैं, बाकी किसी दूसरे नंबर से स्टार्ट नहीं कर सकते हैं, इसलिए यह इनवैलिड वेरिएबल्स होगा। करेक्टर लॉन्ग, लॉन्ग यहाँ पर कीवर्ड है, जो पहले से डिफाइंड वर्ड है उनको हम वेरिएबल के नाम के लिए यूज नहीं कर सकते हैं। अब यहाँ तीसरा जो इनवैलिड वेरिएबल्स बताए हैं इंट ए बी, तो यहाँ पर ए और बी के बीच में स्पेस दिया हुआ है, यदि हम यहाँ पर कामा दे देते हैं तो ये वैलिड वेरिएबल्स हो जाता है। तो छात्रों इस तरह से हम वेरिएबल को बनाते हैं जिनके कुछ रूल्स हैं और वैलिड वेरिएबल किस तरह बनते हैं और इनवैलिड वेरिएबल्स किस तरह से बनते हैं, ये मैंने आपको यहाँ पर समझाया। अब हम c program के अंदर कॉन्स्टेंट्स क्या होते हैं इसको समझते हैं। तो a constant is a value or variables that can not be changed in the program. मतलब जो प्रोग्राम के अंदर में हम वैल्यू का उपयोग कर रहे हैं या वेरिएबल का उपयोग कर रहे हैं उसकी वैल्यू चेंज नहीं होती है, उसे हम constant कहते हैं। For example ten, twenty, single quote, यहाँ पर सिंगल कोट दिया हुआ है, सिंगल कोट के अंदर ए लिखा हुआ है तो ये भी हमारा constant कहलाएगा। 3.4 यह भी हमारा constant कहलाएगा। ये डबल कोटेशन में c program लिखा हुआ है, ये एक स्ट्रिंग है तो ये भी हमारा constant कहलाएगा। अब हम टाइप्स ऑफ constant को समझते हैं कि constant कितने प्रकार के होते हैं। तो सबसे पहला होता है डेसिमल। तो डेसिमल में जैसे Twelve, forty five, seventy eight etcetera, मतलब इस तरह के जो नंबर्स होते हैं डेसिमल नंबर्स, वो हमारे डेसिमल कॉन्स्टेंट्स कहलाते हैं। दूसरा constant टाइप है हमारा फ्लोटिंग पॉइंट, जैसे जो पॉइंट्स के अंदर में नंबर्स होते हैं उनको भी हम कॉन्स्टेंट्स कहते हैं, इनको हम फ्लोटिंग पॉइंट constant कहते हैं। तीसरा constant हमारा होता है ऑक्टल। ऑक्टल एक कंप्यूटर का नंबर सिस्टम होता है जिसमें हम जीरो से लेकर सेवन तक डिजिट का उपयोग कर सकते हैं और तीन डिजिट में हम लिखते हैं। तो इस तरह का जो constant होता है उसको भी हम constant के टाइप में ऑक्टल constant कहते हैं। अगला होता है हेक्साडेसिमल। हेक्साडेसिमल यानी जीरो से लेकर नाइन तक और टेन से लेकर फिफ्टीन तक, ए से लेकर एफ तक के डिजिट में हम लिखते हैं। तो हेक्साडेसिमल नंबर इस तरह से लिखे जाते हैं और इनको भी हम constant कहते हैं। नेक्स्ट है हमारा करेक्टर constant, मतलब जो अक्षर्स होते हैं हमारे उनको हम करेक्टर्स कॉन्स्टेंट्स कहते हैं। तो और इनको सिंगल कोटेशन के अंदर में लिखते हैं, जैसे सिंगल कोट में ए बी एक्स इस तरह से लिखा है, तो ये हमारे करेक्टर कॉन्स्टेंट्स कहलाते हैं। लास्ट है हमारा string constant. String constants double quotation के अंदर में लिखे जाते हैं, जैसे यहाँ पर c programming, c program, तो इनको डबल कोटेशन के अंदर में लिखा है, तो ये हमारे स्ट्रिंग्स कहलाते हैं और यह भी हमारे कॉन्स्टेंट्स होते हैं। तो छात्रों, इस तरह constant के टाइप्स होते हैं जिनकी वैल्यू हम चेंज नहीं कर सकते या चेंज नहीं होती है, इसे हम कॉन्स्टेंट्स कहते हैं। तो यह भी एक हमारा छोटा एलिमेंट है प्रोग्राम के अंदर और constant भी टोकन्स के अंदर में आता है। समरी, छात्रों आज के इस लेक्चर में हमने क्या-क्या सीखा, तो आपने c programming language के अंदर टोकन्स के बारे में समझा और identifiers के बारे में समझा, कीवर्ड्स के बारे में समझा, वेरिएबल्स के बारे में समझा और कॉन्स्टेंट्स के बारे में पूरे डिटेल्स में आपने इस लेक्चर के अंदर में सीखा। छात्रों, मैं यहाँ पर कुछ असाइनमेंट दे रहा हूँ जिसे आप कंप्लीट कीजिए ताकि आपका सेल्फ असेसमेंट हो पाए। तो सबसे पहले आप c programming language के अंदर जो टोकन्स होते हैं उनकी डेफिनेशन लिखना है और उसके टाइप्स लिखना है। Explain identifiers and write rules for constructing identifiers. Identifiers क्या होता है उसको एक्सप्लेन करना है और जो रूल्स बनाए हमने उसको लिखना है। Define keywords and enlist keywords. Keyword को डिफाइन करना है कि C language में कीवर्ड्स क्या होते हैं और कितने प्रकार के होते हैं।
Explain about the variables and its types, variables को एक्सप्लेन करना है और उसके प्रकार लिखना है। Explain constant and its its types, constant को एक्सप्लेन करना है और उसके टाइप्स के बारे में भी बताना है। Difference between identifiers and variables, identifiers क्या होते हैं और वेरिएबल्स क्या होते हैं उनके बीच में डिफरेंस बताना है। तो आज का ये वीडियो हमारा यहीं समाप्त होता है। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।